Hindu editorial twenty ninth of November is here. Excited सभी लोग आज के सेशन के लिए? I hope yes. चलिए, तो वोकैबुलरी से आज का सेशन हम स्टार्ट करने जा रहे हैं और आपका पहला शब्द है कंपेल करना। जब आप किसी को कंपेल करते हो किसी काम को करने के लिए, इसका मतलब है आप उसके साथ जबरदस्ती कर रहे हो कि भाई तुझे काम करना ही करना पड़ेगा। कंपेल करने का मतलब क्या होता है? आप उसको क्या कर रहे हो? आप उसको फोर्स कर रहे हो, आप उसको इम्पेल कर रहे हो, ऑब्लाइज कर रहे हो, मतलब उसके लिए उस काम को करना कंपलसरी बना रहे हो। एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब हो गया। एंटोनिम्स डिसुएड कर रहे हो, आप उसको रोक रहे हो, इम्पीड कर रहे हो, बीच में कोई रास्ते में कोई रुकावट ला रहे हो। इम्पीड करने पे डबल स्टार मार्क कर लेना। इम्पीड करने का मतलब क्या होता है? आप उसको हिंडर कर रहे हो, आप उसको हैम्पर कर रहे हो, आप उसको ऑब्स्ट्रक्ट कर रहे हो। इसका मतलब क्या होता है? आप उसको रोक रहे हो। तो उसकी जो सिंसियर अपॉलोजी थी, जो उसने सॉरी बोला, इसकी वजह से वो कंपेल हो गई और उसने उसको माफ कर दिया। कंपेल किया उसकी अपॉलोजी ने, सॉरी ने उसको माफ करने के लिए। अगला वर्ड है कन्वर्ज। अब इसमें देखो को लिखा हुआ है, को का मतलब क्या होता है? को का मतलब होता है साथ में। तो कन्वर्ज का मीनिंग क्या होता है? तीन सड़कें जो है साथ में एक पॉइंट पे मिल रही हैं, तो इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं कन्वर्ज। एक पॉइंट से तीन सड़कें दूर दूर जा रही हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? डाइवर्ज हो रही हैं। तो कन्वर्ज मीन्स अलग अलग जगहों से आके एक जगह पर मिल जाना। कन्वीन करना, कॉन्ग्रीगेट करना मीन्स मिल जाना। फिर से एक्शन की बात कर रहे हैं तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। एंटोनिम्स दूर दूर हो जाना, डिस्पर्स हो जाना, सेपरेट आउट हो जाना। तो एयरपोर्ट पे क्या होता है, जो अलग अलग दुनिया के हिस्सों के जो ट्रैवलर्स हैं वो एक ही जगह मिलते हैं, जिसकी वजह से एक डाइवर्स, डाइवर्स मीन्स अलग अलग तरह का क्राउड जो है बन जाता है। अगले वर्ड पे आते हैं स्ट्राइव। स्ट्राइव पे डबल स्टार मार्क करो। स्ट्राइव मीन्स बहुत मेहनत करना किसी काम को पाने के लिए। You should strive hard. इसका मतलब क्या, तुम्हें बहुत मेहनत करनी चाहिए, बहुत प्रयत्न करने चाहिए, बहुत कोशिशें करनी चाहिए उस चीज को पाने की। एंडेवर करना, एस्पायर करना मीन्स आपको अंदर से कोशिश करनी है उस काम के लिए। फिर से एक्शन की बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया? वर्ब। अब हमारे दो वर्ड्स होते हैं, इन दोनों वर्ड्स का भी डिफरेंस सीख लेते हैं। एक होता है एस्पायर, एक होता है इंस्पायर। इन दोनों वर्ड्स में क्या डिफरेंस होता है? सबसे पहले तो ये दोनों के दोनों शब्द आपके वर्ब होते हैं। एस्पायर आप अंदर से होते हो। फॉर एग्जाम्पल, मुझे एस्पिर, मेरी एस्पिरेशन ये है कि मैं एस्पायर कर रहा हूँ, मतलब मैं अपने अंदर से हो रहा हूँ कि भाई मुझे इस काम को करना ही करना है, मुझे इस चीज़ को अचीव करना ही करना है। इंस्पायर जो होता है आप सामने वाले से होते हो। आपने अपने दोस्त को देखा इतनी मेहनत करते हुए, आप उसको देख के इंस्पायर हो गए। तो inspire is an external force, whereas aspire means being it's internal. Aspire क्या है? इंटरनल है। एस्पिरेशंस इंटरनल हो गया, इंस्पिरेशन एक्सटर्नल हो गया। एंटोनिम्स क्या हो गए? आपने किसी चीज को अबैंडन कर दिया, त्याग दिया, अबॉर्ट कर दिया, त्याग दिया।
तो कंपनी जो है एम्प्लॉयज को एनकरेज करती है कि वो क्या करें, स्ट्राइव करें, वो कोशिश करें किस चीज की, इनोवेशन की। यूनानिमसली इस पे जितने स्टार मार्क कर सकते हो कर लो, एग्जामिनर का one of the favourite word है ये। इसमें देखो एक तो रूट वर्ड है एनिम, एनिम रूट वर्ड का मीनिंग होता है माइंड, और यूनानिमसली मीन्स यूनिटी, तो यूनिटी से वर्ड बना अन, तो यूनानिमसली वर्ड का मीनिंग क्या हो गया, यूनिटी इन माइंड, मतलब सब लोगों की सोच, सब लोगों के विचार एक ही हैं, सभी लोग एक ही बात पे अग्री कर रहे हैं। इसका मतलब वो काम कैसे हो रहा है, वो काम यूनानिमसली हो रहा है। अब देखो जिस शब्द के लास्ट में ओ यू एस लगता है वो वर्ड आपका एडजेक्टिव होता है। अब एडजेक्टिव के साथ जब भी एल वाई लग जाए तो पार्ट ऑफ स्पीच क्या बनता है, उस केस में पार्ट ऑफ स्पीच एडवर्ब बन जाता है। तो यूनानिमसली क्या हो गया, एडवर्ब हो गया। कलेक्टिवली, कंसर्टेडली में सब लोगों ने मिलजुल के किसी चीज को लिया। डिस्कॉर्डेंटली लड़ाई करते हुए लिया। डिसहार्मोनियसली शांति थी नहीं बिल्कुल भी। तो हम सब ने मिलजुल के मान लिया कि लंच के लिए सबसे अच्छी चॉइस क्या है, पिज्जा। तो सब के सब अब क्या खाएँगे, पिज्जा खाएँगे। चलो अगले वर्ड पे आते हैं ड्रेडेड। ड्रेडेड का मतलब क्या होता है, ऐसी चीज जो आपके अंदर ना डर पैदा कर दे, ऐसी चीज जो आपके अंदर चिंता पैदा कर दे, उसको क्या बोलते हैं, ड्रेडेड। कॉजिंग फियर और वरी, भयानक जो चीज होती है, टेरिबल जो चीज होती है, आपके अंदर एकदम टेंशन सी आ जाए उस चीज को देख के। नाउन के बारे में बात कर रहे हैं, पार्ट ऑफ स्पीच क्या हो गया, एडजेक्टिव। अलार्मिंग, डायरफुल मीन्स बहुत ही सीरियस। एंटोनिम्स क्या हो गए, अपीलिंग है, बहुत अच्छा है, इनवाइटिंग है। तो I faced the dreaded task, मैंने इतना भयानक टास्क को फेस किया, और टास्क क्या था, of cleaning out the attic. कि मुझे क्या करना करना पड़ा, मुझे साफ करना पड़ा उस अटिक को। अटिक का मीनिंग क्या होता है, एक पूरा का पूरा रूम मान लो, तो मुझे उस पूरे के पूरे रूम को क्या करना पड़ा, क्लीन करना पड़ा। इतना गंदा, इतना भयानक काम मुझे मिल गया। अगला वर्ड है कंसेंसस, फिर से को लग गया, को का तो मीनिंग ही होता है टुगेदर, तो कंसेंसस का मीनिंग क्या है, सब लोगों ने मिलजुल के एक बात को मान लिया। तो क्या अचीव हो गया, कंसेंसस अचीव हो गया। इसके ऊपर भी डबल स्टार मार्क कर लो बेटा, इट्स एन इंपॉर्टेंट वर्ड। तो सब लोगों ने मिलजुल के एक बात पे अग्री कर गए, सर्वसम्मति हो गई, तो क्या हो गया, कंसेंसस अचीव हो गया। अग्रीमेंट, कॉन्क्यूरेंस, सब लोग एक ही बात कह रहे हैं। एंटोनिम्स क्या हो गए, डिसेंशन, एक बात नहीं कह रहे, डिस्कॉर्ड है, लोगों के मन में अलग अलग चीजें हैं। देयर वॉज अ कंसेंसस, एक अग्रीमेंट था फ्रेंड्स के बीच में कि वो एक नया रेस्टोरेंट ट्राई करेंगे डिनर के लिए। पार्ट ऑफ स्पीच, ये शब्द आपका नाउन है। अगले वर्ड पे आते हैं, the next word is weathering. Weathering word का मीनिंग क्या होता है, किसी बहुत ही मुश्किल चीज को डील, डील कर रहे हो। इसका मतलब क्या होता है, आप उस चीज को वेदर कर रहे हो, आप उस चीज को झेल रहे हो, दैट मीन्स वेदरिंग। ये वर्ड बना कहाँ से, कहते हैं ना सर्दी गर्मी कैसा भी मौसम हो झेल लेते हैं, तो वेदर करना मीन्स किसी चीज को झेलना।
तो आप किसी चीज़ से डिफ़िकल्ट सिचुएशन से किसी प्रॉब्लम को झेल गए अच्छे से, आपने उसको एंड्योर कर लिया, विथस्टैंड कर दिया, टॉलरेट कर दिया। एंटोनिम्स क्या हो गए? सकम। सकम पे डबल स्टार मार्क करो। सकम का मीनिंग क्या? आपने हार मान ली, आपने घुटने टेक दिए। सकम्बिंग का फ्रेजल वर्ब क्या होता है? गिविंग इन और गिविंग अप। आपने गिव अप कर दिया भाई, आपने क्या कर दिया? You yielded to, yielding to. इसका मतलब भी क्या होता है? इन तीनों का मतलब होता है आप हार मान गए, आप झुक गए। तो मुझे ऐसा विश्वास है कि तुम झेल लोगे किसी भी प्रॉब्लम को जो तुम्हारे रास्ते पे आएगी, मुझे ऐसा विश्वास है। एक्शन की बात कर रहे हैं तो part of speech is verb. अगला वर्ड है बोल्स्टर, इसके ऊपर डबल स्टार मार्क करो, very important word. Bolster word का मीनिंग होता है आप किसी चीज को सपोर्ट कर रहे हो, आप उस चीज को स्ट्रांग बना रहे हो। That means आप क्या कर रहे हो, आप उस चीज को बोल्स्टर कर रहे हो, मीन्स आपने उस चीज को स्ट्रांग बना दिया, आपने उसको बटरेस कर दिया, रीइंफोर्स कर दिया। एक और वर्ड होता है फोर्टिफाई कर दिया। जैसे बाहर की कंट्रीज में क्या होता है, फोर्टिफाइड मिल्क आता है। फोर्टिफाइड मिल्क में क्या होता है, उसमें ना खूब सारे विटामिन्स, खूब सारे मिनरल्स, आयरन सब कुछ डाल देते हैं, जिससे कि वो मिल्क और स्ट्रांग हो जाता है और आपको और ज़्यादा फायदा करता है। तो फोर्टिफाई करना, रीइंफोर्स करना, बटरेस करना, बोल्स्टर करना मीन्स किसी चीज़ को स्ट्रांग बनाना, सपोर्ट करना। एंटोनिम्स क्या हो गए? अंडरमाइन करना, किसी चीज़ की वैल्यू को कम करना, इम्पेयर करना, किसी चीज़ की वैल्यू को कम कर देना। तो उसने डिसाइड किया कि वो अपने फिटनेस रूटीन को और स्ट्रांग बनाएगी। कैसे? वो रेगुलर जॉगिंग करेगी। एक्शन की बात कर रहे हैं, part of speech is what? Right, it is a verb. अगले शब्द पे आते हैं ओनरस। इतने सारे स्टार, इन दोनों ही वर्ड्स पे बहुत बहुत सारे स्टार मार्क कर लो। हिंदू vocab के वर्ड्स भी पता है ऐसे होते हैं हिंदू एडिटोरियल्स के कि एग्जामिनर को यही वर्ड्स पसंद आते हैं। अगर आप पेपर उठा के देखोगे ना लास्ट ईयर्स के और सारे, आपको दिखेगा कि एग्जामिनर यही वर्ड्स पूछता है बार बार। इन दोनों पे चार चार स्टार मार्क करो। ओनरस लास्ट में ओ यू एस लग रहा है, part of speech is what? Adjective. Onerous का मीनिंग क्या होता है? कोई चीज जिसमें बहुत मेहनत लगे, कोई चीज जो एकदम बहुत ना एफर्ट वाली हो, जिसमें बहुत काम करना पड़े, ऐसा लगे हाय राम सर के ऊपर कितना बर्डन आ गया है, ऐसी चीज को क्या बोलते हैं? ऐसी चीज को बोलते हैं ओनरस। आर्डुअस पे भी डबल स्टार मार्क कर लो भाई, ये भी वर्ड बहुत बड़ा है। आर्डुअस, एग्जैक्टिंग, ओनरस, इसका मीनिंग क्या है? बहुत एफर्ट्स वाली चीज। एंटोनिम्स हो गए फिसाइल, एफर्टलेस, मेहनत ही नहीं लगी, ऊपर ऊपर से करने पे हो गया। तो इतना लंबा जो कम्यूट था, कम्यूट मीन्स ट्रैवल, तो इतना ज़्यादा लंबा ट्रैवल था काम के लिए, वो बहुत ही बर्डनसम हो गया था, बहुत ही ओनरस हो गया था, बहुत ही मुश्किल वाला हो गया था एलेक्स के लिए। मूट करना, आप किसी चीज़ को सामने रख रहे हो कि भाई इस बात के ऊपर डिस्कशन कर लेते हैं, उसको क्या बोलते हैं? मूट करना, प्रस्तुत करना, प्रपोज करना, ब्रोच करना। आप बोलो कि चलो इस पर डिस्कस कर लेते हैं। एंटोनिम्स क्या हो गया? आपने दबा दिया, नहीं करना इस पर डिस्कशन, विदहेल्ड कर दिया, रोक लिया डिस्कशन अपने पास। तो जॉन ने आइडिया दिया कि एक बुक क्लब स्टार्ट करते हैं अपने फ्रेंड्स के बीच।
एक्शन की बात कर रहे हैं तो part of speech is what? Part of speech is verb. समझ आ रहा है सभी को? अगला वर्ड है कॉन्ड्यूसिव। कॉन्ड्यूसिव मीन्स कोई चीज बहुत कॉन्ड्यूसिव है, इसका मतलब वो क्या है? फेवरेबल है, वो एकदम सही कंडीशंस दे रही है कि भाई ऐसे ऐसे करो बिल्कुल सही काम होगा। तो ये जो वेदर है बड़ा कॉन्ड्यूसिव है फोकस्ड काम को करने के लिए। अच्छी नींद बहुत कंड्यूसिव है अच्छी हेल्थ स्टाइल के लिए। तो प्रोपिशियस है, फैसिलिटेटिव है, फेवरेबल है, अनुकूल है एकदम। एंटोनिम्स डेलेटेरियस, डेट्रीमेंटल, दोनों का मीनिंग क्या होता है? बापू सेहत के लिए हानिकारक, एक सॉन्ग था ना, तो डेलेटेरियस है, डेट्रीमेंटल है, मीन्स हार्मफुल है। अच्छी नींद, एडिक्वेट नींद, सफिशिएंट अमाउंट में नींद अच्छी होती है एक हेल्दी लाइफस्टाइल के लिए। लास्ट में आईवीई लग रहा है, part of speech is what? Adjective. अगले वर्ड पे आते हैं वीन ऑफ करना, मतलब आपने धीरे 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 करके किसी की कोई गंदी आदत को छुड़वा दिया, तो क्या किया? वीन ऑफ करवा दिया। Means to make someone gradually stop using something that is bad for them. किसी की स्मोकिंग की आदत थी, आपने धीरे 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 करके उसने स्मोकिंग की हैबिट को वीन ऑफ कर दिया, मतलब धीरे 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 करके उसने उस आदत को क्या किया? छोड़ दिया। ये फ्रेजल वर्ब था। क्लियर हुई वोकैबुलरी सभी को? कोई परेशानी?